So hey guys, welcome back to the channel. तो अभी आपने जो एडिटिंग देखी है मैंने मोबाइल में की है, तो इसका बिल्कुल भी कंपेयर Doctor Strange के मैजिक से मत करना, क्योंकि वो काफ़ी बड़े महंगे स्टूडियो में रिकॉर्ड किया जाता है और ये मैंने एक छोटे से मोबाइल में किया है, तो कंपैरिजन बिल्कुल भी नहीं। तो आइए जानते हैं इसका TUTORIAL कैसे मैंने इसे एडिट किया और आप भी अपने मोबाइल में इसे एडिट कर पाओगे काफ़ी ईजिली। तो सबसे पहले इसके लिए आपको चलना पड़ेगा कैपकट के अंदर। तो कैपकट पहले डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो इसको कैसे डाउनलोड करना है आप मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हो, यहाँ मैंने बता दिया था। इसके बाद यहाँ पे एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना, जिसे मैंने यूट्यूब से डाउनलोड किया है, तो आप इसे यूट्यूब से डाउनलोड कर लेना। और अगर आपका बैकग्राउंड थ्री डी में रहे तो और भी बेहतर लगेगा दिखने में, तो थ्री डी बैकग्राउंड भी आप डाउनलोड कर सकते हो, वो आपकी मर्जी, जितना बेहतर आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद फॉर्मेट में यहाँ आएंगे और इसका साइज पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मुझे इसमें जैसे कि रील्स में मुझे अपलोड करना है तो उसके हिसाब से यह मैं, मैं कोई भी फॉर्मेट यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो रील्स का हाँ ये फॉर्मेट बिल्कुल भी सही है। तो यहाँ पे मुझे पूरा स्क्रीन फुल कर लेना है अपना जो बैकग्राउंड है। और यहाँ पे इतना करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो एफेक्ट्स के ऑप्शन में और बेसिक वाला ऑप्शन में क्लिक करके यहाँ ब्लर वाला सेक्शन पे आ जाना, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर का जो एडजस्ट है कम कर लेंगे, हाँ इतना कुछ सही लग रहा है। तो इतना पे यहाँ पे हम अपना वीडियो में अप्लाई कर देंगे जहाँ तक मेरा वीडियो आएगा। तो इसे हम अपने पूरे वीडियो में पहले अप्लाई कर देते हैं। ज़्यादा लंबा तो वीडियो बनने वाला है नहीं, पंद्रह सेकंड का वीडियो है, तो मैंने काफ़ी लंबा इसे एडिट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आप अपना जो रॉ वीडियो होगा उसे यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना ओवरले वाले ऑप्शन में क्लिक करके। इसके बाद जो साइड का पार्ट होगा एक्स्ट्रा पार्ट उसे कट कर देना एंड then यहाँ पे इसको एडजस्ट करने के बाद आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, इसका जो बैकग्राउंड है उसे रिमूव कर देना है। तो आप जानते हो कैपकट के अंदर काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन दिया गया है रिमूव बैकग्राउंड का, एक ही क्लिक में आपका बैकग्राउंड जो है वो रिमूव हो जाता है, इसीलिए मैंने यहाँ कैपकट का यूज़ किया है। आप चाहो तो इसे ग्रीन स्क्रीन में मतलब रिकॉर्ड करके और सिंपली आप वी एन एडिटर में भी कर सकते हो इतना कुछ। तो सिर्फ बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए मैंने कैपकट का यूज़ किया। तो यहाँ पर इतना करने के बाद इसको आप क्या करना, तो यहाँ पे मेरा इतना लगभग सेलेक्ट हो चुका है, साइड पार्ट मैंने कट कर दिया एंड then इसको हम हाई क्वालिटी में जो है वो, अ, डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम चलेंगे वी एन एडिटर में। तो यहाँ पे मैं आ गया वी एन एडिटर में और यहाँ पे मैंने जो पहले से एडिट करके रखा है उसको पहले मैं दिखाता हूँ और मैंने कैसे एडिट किया वो भी मैं साथ ही साथ बताऊँगा। तो चलिए सबसे पहले उसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप सिंपली अपना वीडियो को ऐसे इंपोर्ट कर लेना जैसे कि मैंने किया है। इसके बाद जहाँ से आप एक्शन करते हो वहाँ से आप अपना एक वीडियो का लेयर जो है वो ऐड कर देना, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया है सेम टू सेम। अब इसको कैसे ऐड करना है आइए मैं बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप। सिंपली पहले आप देख लो मेरा वीडियो में कैसा ये वर्क कर रहा है। की फ्रेम की मदद से मैंने यहाँ जितना भी डॉट डॉट दिख रहा है वो मैंने की फ्रेम की मदद से की है। तो इसलिए इसको एक लेयर को जो है मैं पहले डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तब आपको समझ आएगा कि मैंने कैसे यहाँ पे एडिट किया।
तो इसको मैंने डिलीट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आप जा, आ जाएंगे वीडियो वाले ऑप्शन में, मतलब यहाँ पे मुझे एक ऐड करना है वीडियो, तो यहाँ पे वीडियो वाले ऑप्शन में क्लिक करके आप ये वाला जो पीएनजी है इसे आप डाउनलोड कर लेना वीडियो फॉर्मेट में यूट्यूब से या फिर कहीं से भी आपका मन, आप इसे डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पे आने के बाद इसको आ जाना इस वाले ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में और यहाँ पे आके स्क्रीन में क्लिक कर देना। स्क्रीन में नहीं या फिर लाइटिंग में, जो भी अच्छा लगे उसमें देख लेना, आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना। इसके बाद यहाँ से एक मैंने पीएनजी भी ऐड करके रखा है, तो उसको आप ऐड कर भी सकते हो अगर आपका मन हो तो, लेकिन पहले इसका जो मेन ये जो मैजिक वाला है इसे ऐड कर लेना। इसके बाद की फ्रेम में हम क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहले इसको राउंड कर लेते हैं कुछ इस टाइप से। सेट मेरा हो चुका है। एंड की फ्रेम में क्लिक करने के बाद जहाँ जहाँ मेरा हाथ जा रहा है उसके अकॉर्डिंग मुझे वहाँ वहाँ पे की फ्रेमिंग करते जाना है। तो आप देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ। यहाँ पे सिर्फ आपको की फ्रेम में सेट एक बार कर देना है। इसके बाद आप जहाँ जहाँ आपका हाथ जा रहा है, मूवमेंट हो रही है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना जो ये लेयर है उसे ऐड करते रहना। तो इससे क्या होगा, एडजस्ट जो है वो काफ़ी सही से हो जाएगा। तो इस काम को थोड़ा यहाँ पे फटाफट करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक एक करके मैं दिखाना चाहूँगा तो ये काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ फटाफट से इस काम को करते हैं। और साथ ही साथ मैं एक और बात आप लोग को बताना चाहता हूँ इस काम को करते करते कि अगर नेक्स्ट वीडियो अगर आप लोग को वांडा जो मैजिक करती है उसके ऊपर चाहिए या फिर अगर आपको थॉर के मैजिक के ऊपर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और हाँ, इस वीडियो में 500 लाइक का टारगेट जो है वो पूरा करा देना, तभी मैं इन दोनों में से किसी एक का जो है मैजिक के ऊपर वीडियो बना पाऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने धीरे धीरे की फ्रेम से मैंने कंप्लीट कर लिया है अपना वर्क, तो ये काफ़ी सही हो चुका है। तो आप भी अपने वीडियो में काफ़ी ईजी तरीके से ऐसा कर सकते हो, लेकिन हाँ पहले रिकॉर्डिंग के ऊपर थोड़ा ध्यान देना।